रहा है कि बहुत लोगों के ज्ञान चक्षु आपने खोल दिए हैं और ज्ञान चक्षु खुलने भी जरूरी है क्योंकि आज 12 राज्यों में सीधे आपकी सरकार है, 17 राज्यों में गठबंधन की सरकार है, तो मेरे ख्याल से काफी हद तक ये साबित हो जाता है कि गौमूत्र वाले राज्य बोलने वालों के लिए आईना दिखाना जनता का काम है। एक मंत्री जी, एक और सवाल करना चाहूंगा। देविका जिस नैरेटिव पर लेकर के गई हैं, मैं सवाल को वहीं से एक कदम और आगे बढ़ाऊंगा। देविका ने सेंथिल कुमार का जिक्र किया, गौमूत्र वाले राज का जिक्र किया, यहां पर तो सनातन के बड़े शत्रु हैं, उदयनिधि स्टालिन हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे, मैं नाम लेकर के बोल रहा हूं, मैं डिप्लोमेटिक होता ही नहीं, बिहार में चंद्रशेखर जैसे हैं। सनातन के इन शत्रुओं ने एक तथाकथित मंच बनाया, एक मंच तो यहां पर है लेकिन एक मंच उनका है जिस मंच का नाम इन्होंने दिया इंडिया गठबंधन। कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा, वो भी पूरी तरह जुड़ नहीं पा रहा है। सनातन के शत्रुओं को, इंडिया गठबंधन वालों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गारंटी के मैसेंजर का जवाब क्या है?
देखो, हमारा तो पहले दिन से, जब से मोदी जी ने अपना पॉलिटिकल कैरियर शुरू किया और उन्होंने राज्य सरकार के मुख्यमंत्री के तौर पर जब काम करना शुरू किया, तभी से उनका एक ही सूत्र रहा है, परफॉर्मेंस का पॉलिटिक्स करो। आप जो कहते हो उसको करके दिखाओ और जो कर रहे हो वो लोगों को बता के उन्हीं के आधार पर वोट इकट्ठा करो। इसको उन्होंने नाम दिया है डेवलपमेंट का राजनीति, विकास की राजनीति। वो सारे सवालों के एक ही जवाब देते हैं कि सभी समस्याओं का एक ही हल है और वो है विकास की राजनीति। और वो करने करके उन्होंने दिखाने का प्रयास भी किया। और मैं तो इसके कई उदाहरण दे सकता हूं राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर, और जैसे मैंने मेरे विभाग के तौर पर आपको जो बताया, ये 75 साल आज़ादी के हो जाने के बाद इस देश के पशुओं के लिए एम्बुलेंस निकालना, इस देश के पशुओं के लिए वैक्सीन निकालना, ये तो प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन से निकल रहा है। और ये अब वहाँ दूर दराज, मैं आपको बताऊं, मैं बॉर्डर विलेज में गया था, तो वहाँ जहाँ डेवलपमेंट के कोई चीज़ें की वहाँ चर्चा नहीं हो रही है, वहाँ भी ये हमारा वैक्सीनेशन का काम चल रहा है, वहाँ हमारी एम्बुलेंस जा रही है। मैंने मोदी जी को आकर बताया था कि जहाँ पहुँचने में हमें हवाई जहाज़ से भी दिक्कत हो रही है, बाय ट्रेन जाना बहुत दुष्कर हो रहा है, बाय रोड जाने का तो सोच भी नहीं सकते हैं। ऐसे दुर्गम स्थानों पर जहां हमारा जाना दुष्कर है, वहां आपकी योजनाएं पहुंच गई है। तो ये एक बहुत बड़ी उनकी काम करने की पद्धति है और वही उनका मैसेज है और वही उनका जवाब है इन सब लोगों का कि आप सिर्फ बातें बताते रहते हो, कुछ भी एलिगेशन करते रहते हो, किसी भी भाषा का भी प्रयोग कर रहे हो, जिनको आज विश्व में एक मान्य नेता के रूप में दुनिया देख रही हो, अमेरिका के राष्ट्रपति जिनके साथ बहुत ही सौजन्यपूर्ण बातचीत करते हैं। रशिया के राष्ट्रपति जिनको आदर सम्मान दे रहे हैं, विश्व के युद्ध के मैदान के अंदर जहां से भारत के बच्चों को निकालना होता है, वहां हमारे प्रधानमंत्री के कहने पर बंदूकें नीचे हो जाती हैं और हमारे बच्चे तिरंगे लेकर युद्ध भूमि से बाहर आ रहे हैं। ऐसे नेता के बारे में आप कुछ भी बोलते रहोगे, कुछ भी कहते रहोगे, मैं तो ये मानता हूं कि ऐसी चीजों का तो सार्वत्रिक सम्मान होना चाहिए। ये अकेले मोदी जी का सम्मान नहीं है, ये भारत का सम्मान है, देश का सम्मान है।
रूपाला जी, समय कम है तो कुछ आखिरी सवाल हम लेना चाहेंगे। अभी थोड़ी देर पहले अखिलेश यादव जी भी थे इसी मंच पे और वो ये कह के गए कि जो विपक्ष का गठबंधन है उसमें अभी कोई लीडर नहीं है, पर लीडर्स की चॉइस बहुत है, यंग भी हैं, यंग चाहें तो यंग लें, ओल्ड चाहें तो ओल्ड लें। वो कहते हैं कि भाजपा में लेकिन कोई विकल्प नहीं है, एक ही लीडर है दस साल से, अगले भी लगता है वही लीडर रहेंगे और वो सब मोदी जी की गुण गाते हैं, पर मोदी जी के बाद कौन ये किसी को नहीं पता। इसका आप क्या कहेंगे?
एक तो मोदी जी के बाद क्या होगा उसकी चर्चा मोदी जी के बाद करेंगे, तब तक इंतजार करो। अब रही बात इन लोगों की, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि उनको ये कहना पड़ता है कि हमारे पास चॉइस बहुत है। ये कोई कपड़े की चीज है कि इसमें चॉइस होता है कि ये कॉटन का लेगा, टेरिकॉटन का लेगा, ऐसा लेगा। नेताओं में चॉइस नहीं होती है, नेता बनना पड़ता है, नेता प्रोड्यूस करना पड़ता है। नेता ऐसे कहीं चॉइस करके वो उसमें एडवर्टाइज दे के आप खड़े कर सकते हो कि भाई चलो हमें नेशनल लेवल के लीडर की आवश्यकता है, हमें स्टेट लेवल के लीडर की आवश्यकता है, आप फॉर्म डालो। ऐसे नहीं होता है। नेता अपने कर्मठता से, अपनी तपश्चर्या से, अपने कंट्रीब्यूशन से नेता बनते हैं। मोदी जी ने 40 साल अपनी जान खपा के और आज भी 20 घंटे काम करके उन्होंने अपना व्यक्तित्व हमारे देश में नहीं विश्व में एस्टैब्लिश किया है। और ऐसा अभी तक विश्व में कोई नेता नहीं है जो 20 साल तक स्टेट का हेड अनइंटरप्टेड जीता हो। इसको नेता बोलते हैं। अभी ढूंढो, आपके पास बहुत चयन है तो एक आध मॉडल को रजू करो।